नगस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों मैं बता दूं कि इस साल यानि 2021 में जो है UPSC Civil Service Prelims का एक्जाम हुआ और यह आपका दो सिफ्टों में हुआ था पहला सिफ्ट में हुआ GS Paper 1 और दूसरा सिफ्ट में हुआ CSET का पेपर जिसमें से GS Paper 1 जो था 100 कोशन था 2 घंटा का समय मिला था और इसमें टोडल 200 नमबर का था ठीक है इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो CSET का पेपर जो था वो टोडल 80 नमबर का था और इसमें भी सेम टाइम मिला था 80 कोशन था ठीक है अब बात रहा कि इसमें क्या expected कटफ हो जाएगा उसको इस वीडियो में बताने के कोशिस करूँगा लेकिन ये वीडियो जो इस पेसली मैं बना रहा हूँ वो result को लेकर बना रहा हूँ कि इसका expected result क्या रहेगा वैसे कटफ के बारे में मैंने अपने इस चैनल पे पहले ही वीडियो बना दिया है तो आप चाहें तो आप इस चैनल में जाकर वीडियो के सेक्शन में जाकर आप देख सकते हैं कि क्या expected कटफ रहने वाला है इसके अलावा मैं बता दूँ कि अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करना न भूले ताकि आने वाले जितने भी आगामी परिक्षाओं के नोडिफिकेशन से वो आपको मिल सके तो चले स्टार्ट करते हैं और हम लोग जानते हैं कि इसका रिजल्ट कब आएगा तो यहां पर देख सकते हैं मेरे पाँ कुछ डाटा है ठीक है और यह डाटा क्या है हम लोग देख लेगते हैं सबसे पहले मैं बता दूँ कि 2021 का जो UPSC Civil Service Prelims का ठीक है तो admit card available हो गया था 16 September से 10 October के बीच और इसका जो exam हुआ वो 10 October 2021 को हुआ जिसमें विभिन अलग-अलग center पड़े हो थे वहां जाकर के सभी ने exam दिया अब बात रहा कि expected cut-up का तो मैंने बता दिया कि expected cut-up आप वीडियो के section में जाकर देख लेंगे और वैसे मैं result आपको बता दूँ मैं जो result बताऊंगा कि इसके expected result क्या रहेगा वो मैं बताने से पहले मैं बता दूँ कि इसका जो mains का जो exam होने वाला है ठीक है वो आप देख सकते हैं mains का जो exam होगा वो 7, 8, 9, 15, 16 जनवरी 2022 को होगा यानि आप समझ सकते हैं अभी October का महिना चल रहा है और बीच में November है और December है यानि दो महिना का अंतराल है इसके बीच आपका main परिक्षा स्टार्ट हो जाएगा यानि अगर आपको लगता है कि आप cut-off पार कर रहे हो तो आपको पढ़ाए बिल्कुल नहीं रोकनी चाहिए आपको लगातर जो है आपका अपना consistency बनाना चाहिए ताकि mains में आप qualify हो सको और साथ ही interview में भी qualify हो जाओ तो चलिए मैं आपको आगे बताता हूँ इससे पहले मैं बता दूँ कि previous year यानी 2020 में जो civil service का exam हुआ था उस आकड़ों को हम लोग देखते हुए result बताएंगे कि यह जो civil service prelims का जो result है वो कब तक आएगा तो चलिए आगे बढ़ते हैं तो आप देख सकते हैं यह जो हमारे पास आकड़े है वो 2020 का जो civil service का exam हुआ था उसका आकड़ा है ठीक है और इस आकड़े में क्या कुछ खास है वो देख सकते हैं इसका जो registration हुआ था वो 12 फरवरी से लेकर 3 मार्च 2020 तक हुआ था preliminary exam के लिए admit card जो है वो 1 September से 4 October तक आ गया था और exam जो हुआ था वो 4 October 2020 को हुआ था यह मैं पिछला civil service exam का बात कर रहा हूँ जिसका final result कुछी दिन पहले घोसित किया गया है ठीक है तो इसका जो result आया था न प्रिलिम्स का result ठीक है चार अक्टूबर को exam हुआ और result प्रिलिम्स का आ गया था 23 अक्टूबर को अब आप ही बताई कितना का difference है ज़स्ट 19 का difference है 19 दिनों का difference है यानि अगर हम लोग देखें तो civil service का exam जो हुआ था पिछले साल प्रिलिम्स का तो प्रिलिम्स का exam होने के 19 दिन बाद ही जो है इसका result घोसित कर दिया गया था प्रिलिम्स का result आ गया था तो उस अनुसर आप 19 दिन इसमें add कर लिजे ठीक है चलिए 19 दिन add करते हैं तो 10 अक्टूबर को exam हुआ था आपका ठीक है तो 10 अक्टूबर में plus हो जाएगा आपका 29 तो expected जो है आपका 29 October है ठीक है और ज्यादा से ज्यादा अगर जाएगा तो एक number तक जाएगा एक 11 2021 यानि आपका sure है कि एक number या उससे पहले भी आपका prelims का जो result है prelims का जो result है 2021 का वो आपका घोसित कर दिया जाएगा इसके बाद answer की भी घोसित किया जाएगा तीक है उसी दिन या उसके एक दो दिन आसपास तीक है और साथ ही मैं बता दूँ कि उसके बाद अगर हम लोग देखे मेंस का एक्जाम कब हुआ था तो मैंस का एक्जाम जो है वो आठ से सत्रह जनवरी की बीच हुआ था यानि अक्टूबर में जो है आपका इसका एक्जाम हुआ था चार अक्टूबर के प्रिलिम्स का एक्जाम हुआ और मेंस का जो exam हुआ वो जनवरी में हुआ ठेक, आठ जनवरी से हुआ तो इधर भी देख सकते हैं, अक्टूबर और जनवरी के बिच कौन-कौन संबन था रहा है अक्तोबर से एक नौमबर के बीच आपका civil service prelims 2021 का result जो है वो घोसित कर दिया जाए ठीक है आगे जो भी जानकारी आएगा वो definitely मैं आपको इसी चैनल पर दूँगा तो आपको करना होगा क्या मेरे चैनल को subscribe साथी bell icon को दबा देंगे ठीक है और अपने दोस्तों को share कर के अलावा वीडियो पसंद आया तो लाइक करते हो जाएंगे ठीक है यहां पर मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूं तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद